नमस्कार, आज हम विज्ञान की आठवीं कक्षा का अध्याय देखते हैं। अब हम कुछ समय के लिए भूल जाते हैं हम विज्ञान पढ़ रहे हैं, हम चलते हैं हमारे खेतों की ओर और, और आज आपके साथ एक किसान है। तो आइए हम सबसे पहले ये समझते हैं कि हम जो रोज़मर्रा में खाना या भोजन लेते हैं वो कहाँ से आता है। निश्चित तौर पे वो खेत से आता है, पर वो प्रोसेस इतना सिंपल नहीं है जितना हम सोचते हैं। मिट्टी जैसे कि हम तैयार करते हैं वहाँ से लेके फसल आना, फसल कटना और फाइनली हमारे घर तक प्रोसेस्ड फूड या खाना आना एक बहुत लंबी श्रृंखला है। तो हम उस श्रृंखला को आज समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जब हम इस श्रृंखला में एंटर करने की बात करते हैं तो पहली चीज़ यहाँ पर यह आती है कि हमें खाद्यान्न को बनाना पड़ेगा। तो प्रोडक्शन एक चीज़ हो गई। अब जो खाद्यान्न बन गया है उसको अगले साल तक के लिए रखना पड़ेगा। जब तक नई फसल नहीं आ जाती तब तक हमें कुछ ना कुछ तो कंज्यूम करना पड़ेगा या हमें सेवन करना पड़ेगा। तो हमें उसको एक साल के लिए मान के चलिए कि हमें रखना है। तो वो हो गया उसका मैनेजमेंट, और सही लोगों तक सही समय में सही हालत में वो पहुंचना चाहिए। तो ये हो गया उसका डिस्ट्रीब्यूशन। तो ये तीन तीनों चीज़ें हैं जो हम आज इसमें समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आदिकाल की, आदि मानव की। आदि मानव जब थे तब वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, शिकार करते थे। कभी उन्होंने सोचा नहीं कि हम एक जगह रुक के कृषि करें, क्योंकि कृषि करने के लिए पहली चीज़ क्या है, आपको एक जगह रुकना होगा, आपको एक ठहराव लाना होगा। तो पुराने जो व्यक्ति थे उनको हम नोमैड्स कहते हैं, वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। धीरे धीरे कृषि का आविष्कार होने से लोगों में सेटल्ड लाइफ की शुरुआत हुई और लोग एक जगह अपना जीवन यापन करने की बात सोचने लगे, क्योंकि उनको लगा कि इससे हमें भोजन भी मिल रहा है और ये लंबे समय तक प्रक्रिया चल सकती है। फिर जब हम भोजन की बात करते हैं तो भोजन में हम चार चीज़ें देखते हैं। पहला तो है अनाज या खाद्यान्न, जिसमें हम दालें देखते हैं जिसको हम पल्सेस कहते हैं, या फिर गेहूं चावल जिसको हम सीरियल्स कहते हैं। दूसरी तरफ फल और सब्ज़ी। तो ये सारी चीज़ें हम मुख्यतः फोकस करेंगे। अब जब हम भारत देश में बात करते हैं मुख्यतः तो तीन सीजन्स होते हैं फसल के। सबसे पहला सर्दियों में होता है आपका रबी, आपकी ये सारी फसलें रबी में देखी गई हैं। रबी के साथ अगला सीज़न आपका आता है स्प्रिंग या बसंत के महीने में, जब रबी की फसल आपने सर्दियों में बोई है वो बसंत तक कट जाएगी और तब आपका अगला सीज़न चालू होगा जिसको हम ज़ायद सीज़न बोलते हैं, जब मुख्यतः फल और सब्जियां आती हैं। और उसके बाद गर्मियों में आपकी Karif क्रॉप आएगी और ये Karif क्रॉप रबी के पहले कट जाएगी और फिर अगली रबी की फसल आएगी। तो ये एक प्रक्रिया है जो लगातार चलती रहती है और इसमें ये ये क्रॉप्स हैं जो उगती हैं। तो ये आपका हो गया क्रॉप का क्लासिफिकेशन। पर आज जो हम चीज़ पे फोकस करने जा रहे हैं वो है कि किस तरीके से हम इस खेती को आगे बढ़ाते हैं। तो जैसा कि हमने बोला, हमें मिट्टी को तैयार करने से फसल को संभाल के रखना साल भर के लिए वो एक पूरी लंबी प्रक्रिया है। तो वो हम सात स्टेप्स में करते हैं। सबसे पहले हम मिट्टी को तैयार करते हैं, हम बीज बोते हैं, उसमें उर्वरक डालते हैं, सिंचाई करते हैं, जितने भी खराब पौधे हैं उनको निकालते हैं, खरपतवार को हटाते हैं, फिर फसल को काटते हैं और फसल को संभाल के रखते हैं या स्टोर करते हैं साल भर के लिए। अब इन सब प्रोसेस को हमने अभी तो बहुत समरी में समझ लिया, अब हम एक एक करके इसके ऊपर चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मिट्टी को तैयार करने की। तो मिट्टी को हमने लूज़ किया। अब लूज़ कैसे कर सकते हैं? अर्थवर्म है जिसको हम बोलते हैं फार्मर्स फ्रेंड, तो वो क्या करता है, मिट्टी में आ, मिट्टी को लूज़ करता है, तो उसकी वजह से हवा और ऑक्सीजन का सप्लाई मिट्टी में बढ़ जाएगा। ये तो केचुए की सहायता से हुआ। अगर केचुआ नहीं भी है तो भी हम प्लो के द्वारा मिट्टी को ढीला करने का काम करते हैं। ये प्लो मुख्यतः दो बैलों के बीच में लगाया जाता है और बैलों को खेत पे दौड़ाया जाता है और जब वो जाती हैं तो वो वो मिट्टी वहाँ से लूज़ हो जाती है। अब क्योंकि मिट्टी लूज़ हो चुकी है, वहाँ पर क्रम्स निकल के आ गए हैं जो कि छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं। अब हम क्या करना चाहते हैं, हम उसको लेवल करना चाहते हैं, उसको एक सतह पर बराबर करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम लेवलर काम में लेते हैं। जब हम मिट्टी को ढीला कर रहे हैं, उसको प्लो कर रहे हैं, तो उसके लिए हम प्लो शेयर काम में लेते हैं। प्लो शेयर जो है लकड़ी का भी हो सकता है, लोहे का भी हो सकता है। शुरुआती तौर पे लकड़ी के प्लो शेयर्स काम में आते थे, अब धीरे धीरे टेक्नोलॉजी इवॉल्व होने के साथ लोहे के या आयरन के प्लो शेयर्स भी काम में आने लग गए हैं। इसका मुख्य उद्देश्य तो ये है, क्योंकि हम मिट्टी को ढीला कर रहे हैं, उसमें नीचे के न्यूट्रिएंट्स निकल के ऊपर आ रहे हैं और फसल जो मिट्टी है वो ज़्यादा उर्वरक बनती जाती है। तो इसी के द्वारा हम उर्वरक को जोड़ने की या उर्वरक डालने की बात करेंगे, जो हम थर्ड टॉपिक जो है मैन्योर और फर्टिलाइज़र्स को किस तरीके से ऐड किया जाता है उसमें समझने की कोशिश करेंगे। तो ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एक लकड़ी का प्लो शेयर है। इसी तरीके से जब एडवांसमेंट हुआ तो लोहे का प्लो शेयर आने लग गया और फिर और एडवांसमेंट हुआ तो ये सब हाथ से या जानवरों से करवाने की ज़रूरत ही नहीं है, तो कल्टीवेटर्स आ गए जो ट्रैक्टर के द्वारा ये ज़मीन को लूज़ करने का काम करने लग गए। अब अगला है बुवाई करना या बीज बोना। बीज बोना निश्चित तौर पर बहुत ही ट्रिकी काम है। सबसे पहले तो हमें ये परख करनी होगी कि बीज अच्छा है या नहीं। तो हम दो बर्तन लेंगे, दोनों में कुछ कुछ बीज डालेंगे और पानी डालेंगे। एक में हम देखते हैं कि जो बीज हैं वो ऊपर तैर गए, इसका मतलब वो ख़राब है, और यहाँ पर बीज नीचे सेटल्ड रह गए, इसका मतलब वो बीज अच्छे हैं। जो बीज ख़राब हैं उनको हम ओंगना भी कहते हैं, या फिर इसका मतलब होता है कि वो बीज में से उनको कोई जानवर खा चुका है या वो खोखले हैं, तो वो बीज हम ज़मीन में नहीं डालते हैं।
अब ज़मीन में जब हम बीज डालते हैं तो कई तरीके से हो सकता है। पहला तो ट्रेडिशनल मेथड है जिसमें एक फ़नल जैसी आकार की चीज़ होती है, उसमें दो या तीन पाइप जुड़े हुए होते हैं, हम उस फ़नल में बीज डालते जाते हैं और वो ज़मीन में जाते जाते हैं। पर उसके बाद हमने सीड ड्रिल का आविष्कार किया, ये ट्रैक्टर की सहायता से चलता है। इसका मुख्य फ़ायदा क्या है, ये बराबर दूरी पर बीज डालेगा, तो 10 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर पे बीज आ गया। तो इससे क्या होगा, हर बीज को पूरा ज़मीन से न्यूट्रिएंट मिल रहे हैं, पूरे उर्वरक मिल रहे हैं और एक जो पौधा उगेगा वो दूसरे पौधे की ग्रोथ को या विकास को रोकेगा नहीं। तो इसलिए हम बोलते हैं कि यहाँ पर हम सीड ड्रिल का इस्तेमाल करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि नर्सरी में बीज बोए जाते हैं और वो बीज थोड़े-थोड़े बड़े हो जाते हैं, सीडलिंग बन जाते हैं, तो हम उनको ट्रांसप्लांट कर देते हैं मेन जो खेत है उसमें। तो ट्रांसप्लांट भी एक कॉमन तरीका है जो बीजों के साथ किया जाता है। सीड को सीडलिंग बनने का इंतज़ार किया जाता है और फाइनली फसल बन के वो सामने आते हैं। अगला है उर्वरक ऐड करना। तो उर्वरक में हम दो चीज़ों की बात करते हैं, मैन्योर और फर्टिलाइज़र। अब इसमें थोड़ा सा अंतर समझना ज़रूरी है। मैन्योर जो है वो काउडंग से बनेगा, एनिमल वेस्ट से बनेगा और वो ऑर्गेनिक होगा। क्योंकि ऑर्गेनिक होगा उसमें ह्यूमस कंटेंट बहुत ज़्यादा होगा, मॉइस्चर रिटेंशन कैपेसिटी अच्छी होगी, पर उसमें जो न्यूट्रिएंट्स होंगे उसका स्तर उतना नहीं होगा जितना कि फर्टिलाइज़र में या कृत्रिम उर्वरकों में होगा। तो जब हम फर्टिलाइज़र की बात करते हैं तो हम एनपीके फर्टिलाइज़र की बात करते हैं, मतलब नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। ये सब सिंबल्स हैं जो कि आप केमिस्ट्री में आगे चल के समझेंगे। तो नाइट्रोजन के लिए एन, फास्फोरस के लिए पी और पोटेशियम के लिए के। ये एनपीके फर्टिलाइज़र्स हमने काफ़ी रूप में काम में लिए। मुख्यतः जब हरित क्रांति हुई तो हमने एनपीके फर्टिलाइज़र्स काम में लिए। तो हरित क्रांति के समय क्या हुआ, हमने उर्वरक तो बहुत मात्रा में काम में ले लिए, पर लंबे समय में हमें ये एहसास हुआ कि इन उर्वरक की वजह से ज़मीन में प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है और लंबे समय के लिए ये ज़मीन के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकता है। जो कृत्रिम उर्वरक की हम बात करते हैं या फर्टिलाइज़र्स की हम बात करते हैं, उसमें urea, super phosphate, ammonium sulphate, ये कुछ कॉमन फर्टिलाइज़र्स हैं जो हम काम में लेते हैं। अगली चीज़ है क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन का मतलब है आपके पास तीन सीज़न हैं, ए, बी और सी। तो पहले सीज़न में क्या होगा, पहले सीज़न में आपकी गेहूं की खेती हुई। अब अगले सीज़न में आपने क्या किया, जैसे मटर की खेती कर ली। तो अब मटर की खेती क्या है, मटर क्या है, एक लेग्यूम है। तो लेग्यूम में जैसा कि हमने पढ़ा था, इसकी जो रूट्स होती हैं, जो जड़ें होती हैं, उसमें रूट नॉड्यूल्स में राइजोबियम बैक्टीरिया होते हैं और ये एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन पाया जाता है उसको फिक्स करने का काम करते हैं नाइट्रोजनस कंपाउंड्स में। और फाइनली वो जो नाइट्रोजन फिक्स फिक्स नाइट्रोजन है वो ज़मीन में ज़मीन की उर्वरक क्षमता को बढ़ा देती है। तो अब क्योंकि आपने यहाँ मटर की खेती की, यहाँ पर नाइट्रोजन का लेवल बढ़ गया, अब आप जब वापस गेहूं की खेती करेंगे तो ये गेहूं की फसल अच्छी हो जाएगी। तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं क्रॉप रोटेशन। आप एक फसल लगाते हैं, फिर दूसरी फसल लगाते हैं, फिर तीसरी फसल लगाते हैं उसी ज़मीन पर, है ना, ज़मीन नहीं बदल रही है यहाँ पर, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है क्रॉप रोटेशन में। अगला है सिंचाई। अब जब हम सिंचाई की बात करते हैं तो सिंचाई क्यों ज़रूरी है? पानी तो निश्चित तौर पे पौधे को चाहिए ही। 90% पानी जो है वो जर्मिनेशन के टाइम काम में आता है। और जब हम पानी के काम की बात करते हैं तो निश्चित तौर पे गर्मियों में ज़्यादा पानी लगेगा, सर्दियों में कम पानी लगेगा, और जो पानी दिया जा रहा है उसकी मात्रा को हमें निर्धारित करना पड़ेगा। किसी फसल को कम पानी चाहिए होता है, किसी फसल को ज़्यादा पानी चाहिए होता है, तो वो सब चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी। तो सिंचाई के ट्रेडिशनल कुछ तरीके थे और अब जो मॉडर्न तरीके आ गए उन सब पे हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम ट्रेडिशनल तरीकों की बात करते हैं। उसमें पहला है चेन पंप। चेन पंप का मतलब होता है आपके दो पहिए हैं जो यहाँ पर पानी के कुंड में जुड़े हुए हैं और इसके ऊपर एक रस्सी है जिसमें छोटी-छोटी बाल्टियाँ रखी हुई हैं। जब वो बाल्टियाँ नीचे की तरफ जाती हैं तो पानी ऊपर की तरफ खींचती हैं और फिर यहाँ पर बाल्टियाँ, खाली बाल्टियाँ जाती हैं और वो पानी से भर जाती हैं। तो ये दो व्हील्स जो हैं एक चेन की तरह काम में कर रहे हैं और पानी कंटिन्यूस आ जा रहा है। फिर है आपका मोट और पुली सिस्टम। इसमें तो सिंपल आपने कुएं से पानी बाहर निकाल दिया, तो ये हो गया आपका मोट और पुली सिस्टम। राहत में क्या होता है, आपके कोई भी जानवर है जैसे गाय है, बैल है, उसको उस पहिए के आसपास घुमाया जाता है और वो पहिए के आसपास बाल्टियाँ बनी हुई होती हैं, तो बाल्टियाँ जैसे ही पानी में जाती हैं उसमें पानी भर जाता है, जब ऊपर आती हैं तो खाली हो जाता है। तो इस तरीके से राहत सिस्टम काम करता है। लास्ट है डेकली। ये बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही सिंपल सिस्टम है। एक डंडी के ऊपर एक रस्सी से आपकी एक बाल्टी बनी हुई है, दूसरी तरफ काउंटर वेट लगा हुआ है जो उस वजन को बैलेंस करने के काम में आता है, और इस तरीके से आप पानी पॉन्ड में से या जो भी सरोवर है उसमें से आप पानी ले सकते हैं। तो ये तो सार हो गई ट्रेडिशनल मेथड। तो चार ट्रेडिशनल मेथड्स हमने किए, ढेकली, राहत, मोट या पुली सिस्टम और चेन पंप। अगला आता है मॉडर्न सिस्टम। मॉडर्न सिस्टम में हम दो सिस्टम्स की बात करते हैं, ड्रिप इरिगेशन और स्प्रिंकलर। स्प्रिंकलर मुख्यतः जो ऊंची नीची सरफेस है वहाँ पर काम में लिया जाता है, लॉन्स में, प्लांटेशंस में काम में लिया जाता है। तो आपके पास छोटी छोटी मोटर्स होंगी और उन मोटर्स से पानी के फव्वारे निकलेंगे। तो ये हो गया आपका स्प्रिंकलर सिस्टम। तो स्प्रिंकलर सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो उसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि सरफेस लेवल्ड होना ज़रूरी नहीं है और सभी को ऊपर से, क्योंकि फंवार से पानी आ रहा है तो सभी को उस क्षेत्र में एक जो परिधि का क्षेत्र है उसमें पानी मिलता रहेगा। ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, लंबी लंबी पाइपलाइंस कनेक्टेड होती हैं, उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, छिद्र होते हैं, जिनके द्वारा बूंद बूंद पानी नीचे आता है, उसको ड्रिप इरिगेशन कहा जाता है। मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में इस मेथड की, सिंचाई प्रक्रिया की बहुत वैल्यू है, क्योंकि रेगिस्तानी क्षेत्र में पहले तो आपका पानी कम होता है, दूसरा इस मेथड के द्वारा नगेव रेगिस्तान जो है इजराइल में, वहाँ पर बहुत सारे सक्सेस पाए गए और ऐसा माना जाता है कि जो वो पूर्णतः एक रेगिस्तानी क्षेत्र था वहाँ पर फसल होने लग गई और इसराइल का काफ़ी सब्सटेंशियल जो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन है वो अब नगेव डेजर्ट से आने लग गया। तो इस तरीके से ड्रिप इरिगेशन जो है वो एक महत्वपूर्ण टेक्निक है। मुख्यतः माइक्रो इरिगेशन टेक्निक है, जिन क्षेत्रों में कम पानी है वहाँ पर आप बहुत अच्छे से पानी को मैनेज करके सभी को, सभी खेत में पानी पहुँचा सकते हैं। अगला है खरपतवार। खरपतवार या जिसको वीड्स कहा जाता है, मतलब वो पौधे जो वहाँ पर नहीं उगने चाहिए। जैसे मैंने गेहूं की फसल लगा रखी है और गेहूं के अलावा जो भी बीच में पौधे हैं वो खरपतवार हैं या वो वीड्स हैं, तो उन सभी अनवांटेड पौधों को निकालना ज़रूरी है, नहीं तो वो ज़मीन से सारा मॉइस्चर, न्यूट्रिएंट्स और जो भी काम की चीज़ें हैं वो एब्जॉर्ब कर लेंगे, तो जो गेहूँ का पौधा है उसको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाएंगे। तो खरपतवार को निकालने के लिए ट्रेडिशनली तो हम खुरपी काम में लेते हैं जो हाथ से निकाली जाती है, या आप हाथ से प्लग करके भी निकाल सकते हैं। इस टेक्निक को वीडिंग कहा जाता है। कई बार ऐसा होता है कि आपको ऐसा उस पूरे क्षेत्र में आपको कोई केमिकल का छिड़काव करना पड़ता है जिससे खरपतवार आए ही ना, तो उसको हम वीडीसाइड्स कहते हैं, जो पूर्ण तरह वीड्स को ख़त्म करने का काम करते हैं, जैसे टू फोर डी। अब इसका एक मेजर ड्रॉबैक ये है कि किसानों को अपने चेहरे पे मास्क लगाना चाहिए ये काम में लेने के पहले, क्योंकि ये अगर ह्यूमन सिस्टम में जाता है तो वो नुकसानदायक होता है। इसी तरीके से ये जितने भी खरपतवार होती है इसको हटाने का सबसे अच्छा समय वो होता है जब कोई भी बीज या फूल नहीं आया हो पौधे पे। तो जब तक बीज और फूल नहीं आया है तब तक उसको हम अच्छा मानते हैं। फिर आ, मतलब तब तक उसको हटाना सबसे अच्छा है ताकि वो और ज़्यादा क्षेत्र में फैल ना सके। अगला है हार्वेस्टिंग या कटाई। अब पूरे समय आपने तीन चार महीने तक अपनी खेती का ध्यान रखा है, अब समय आ गया है फसल का। ये सबसे क्रूशियल समय है या सबसे इम्पॉर्टेंट समय है। अब इस समय में क्या होता है, सबसे पहले तो आप फसल को काटने का काम करते हैं। काटने का काम या तो सिकल के द्वारा हो सकता है जो कि हाथ से हो सकता है, या कि हार्वेस्टर के द्वारा हो सकता है जो कि मशीन से होता है आजकल। अब जब फसल कट चुकी है तो तीन चार महीने तो कम से कम उस फसल को लगे हैं कटने तक की प्रक्रिया में पहुंचने के लिए। अब जब फसल कट चुकी है तो उसमें से जो छिलका है, जो बाहर का हिस्सा है, उसको मुख्य ग्रेन से अलग किया जाएगा। उस प्रक्रिया को थ्रेशिंग कहा जाता है, जो कि मशीन्स के द्वारा की जाती है। कई बार हाथ से हम झटकाव करते हैं जिसमें हल्की चीज़ें उड़ जाती हैं और भारी चीज़ें आपकी थाली में रह जाती हैं, पर ये छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आप आसानी से कर सकते हो। अगर बहुत बड़ा पूरा खेत का सामान है तो उसको आप इस तरीके से नहीं कर सकते। तो विनोइंग एक टेक्निक है जो कि हमने कक्षा छः में पढ़ा था, किस तरीके से सेपरेट करते हैं चीज़ों को। और फाइनली आपका अब जो काम में लिया जाता है वो कंबाइन है, जो कि फसल को काट भी देता है और उसके शैफ को अलग भी कर देता है एक ही साथ में। तो इस खुशी को मनाने के लिए कि अच्छा फसल आ चुकी है, तो अलग-अलग जगहों में, अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग त्यौहार मनाए जाते हैं। जैसे तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में बैसाखी, आसाम में बिहू, वेस्ट बंगाल में नबाना और पूरे भारतवर्ष में हम दिवाली भी मनाते हैं। अलग-अलग फसल अलग-अलग टाइम पे आती है तो अलग-अलग सीज़न में ये मनते हैं। अब हम बात करते हैं कि जितनी भी फसल आ चुकी है, जैसा कि हमने बोला अब अगले साल आएगी गेहूं की फसल वापस, तो हमें उतने समय तक उसको संभाल के रखना है। तो स्टोरेज एक बहुत प्रमुख कंपोनेंट है। तो स्टोरेज की जब हम बात करते हैं तो हमें क्या करना है, इसमें कोई भी प्रकार का मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार के कीड़े नहीं लगने चाहिए, कोई चूहे नहीं आने चाहिए। तो इसको हम बड़े-बड़े साइलोज में रखते हैं, जो बड़े-बड़े कंटेनर्स होते हैं उनको हम साइलोज कहते हैं या ग्रैनरीज कहते हैं। और कई बार इसमें केमिकल ट्रीटमेंट भी करना पड़ता है ताकि ये लंबे समय तक सही रह सके। घरों में अगर हमें करना है तो हम सूखी हुई नीम के पत्ते भी काम में ले सकते हैं, या जो गेहूं है या जो फसल है उसको मुख्यतः सुखा सकते हैं और सूखी हुई चीज़ जो है वो लंबे समय तक चलेगी, ख़राब नहीं होगी। कई बार इरेडिएशन की टेक्निक से भी इसको लंबे समय तक बचाया जाता है, जूट बैग्स में रखा जाता है, टिन के डब्बों में रखा जाता है। पर ये सब तो हमने बात की पौधों की, पर ये जो खेत है ये खेत अकेले नहीं है, इनके साथ बहुत सारे मवेशी जुड़े हुए हैं, बहुत सारे मिल्च एनिमल्स जुड़े हुए हैं। तो जब हम उन एनिमल्स को संभालने की बात करते हैं तो उस आर्ट को हम एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं या पशुपालन कहते हैं। एनिमल हस्बेंड्री में जैसा कि हम बोलते हैं फ़िश या मछली, मत्स्य पालन भी आता है। तो मत्स्य पालन की अगर हम बात करें तो कॉड फ़िश होती है, कॉड मछली होती है, उस कॉड मछली से कॉड लिवर ऑयल मिलता है जो विटामिन डी का एक बहुत प्रमुख सोर्स है। तो इस तरीके से जैसे हम पौधों की के बारे में चर्चा करते हैं, इसी तरीके से पशुओं के बारे में भी हम चर्चा करते हैं। तो ये कुछ प्रमुख चीज़ें थी जो हमने इस अध्याय में पढ़ी। निश्चित तौर पे आपको इस किसान की जर्नी पसंद आई होगी। हम आगे कक्षा में और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स लेके आएंगे, तो बने रहिए, जुड़े रहिए। धन्यवाद।